अभी मैं आप सभी के साथ NTA को लेकर कुछ पॉइंट शेयर करने वाला हूं। आप सभी भी जानो कि एक मजबूर इंसान का कितना फायदा उठाना जानती है NTA या गवर्नमेंट। सबसे पहला, आप सभी को पता है कि 17 जुलाई को नीट एग्जाम हुआ, उसके डेढ़ महीने बाद नीट का Answer key, OMR और Response key 31 अगस्त को जारी किया। उसके बाद सिर्फ दो दिन का समय दिया NTA ने चैलेंज करने का। थर्टी फर्स्ट को मैं कैलकुलेट ही नहीं करता, लेट नाइट जारी किया था, फर्स्ट और सेकेंड सितंबर, उसमें भी 200 पर क्वेश्चन चैलेंज इन, इन ये लोग ले रहे हैं। और इसमें भी दो दिन में इतना प्रॉब्लम हुआ, इतना प्रॉब्लम हुआ सर्वर का, पेमेंट स्टूडेंट्स का हो गया लेकिन सबमिट अभी तक नहीं हुआ है। तो मेरा क्वेश्चन ये है कि ऐसा क्यों हुआ, ये अरबों रुपए कमा रहे हैं फिर भी सर्वर पे खर्च क्यों नहीं करते? सेकेंड पॉइंट कि दो तरीके का चैलेंज ये ले रहे थे, एक पहला Answer key और सेकेंड OMR. चलो OMR Challenge आप ले रहे थे 200 पेमेंट कराकर, मैं मानता हूं सही है, क्योंकि OMR में ए स्टूडेंट्स ने मिस्टेक किया था तो पेमेंट करके चैलेंज करके आपको बताया कि उनका गलती क्या है। अब मेरा क्वेश्चन सबसे बड़ा यह है कि Answer key पे 200 पर क्वेश्चन NTA क्यों ले रहा है? क्योंकि क्वेश्चन में जो सेट हुआ, जो मिस्टेक्स हुए, जो बोनस मार्क्स बने हैं, वो तो NTA के एक्सपर्ट पैनल और NTA की प्रोफेसर्स की गलती की वजह से है, फिर 200 पेमेंट क्यों? और ये भी बात है कि आपने जब क्वेश्चन सेट किया तो उसमें तीन क्वेश्चन सेट गलत हुआ, क्यों? इंडिया की टॉप लेवल की एग्जाम नीट होता है, लाखों स्टूडेंट्स इसमें एग्जाम देते हैं, फिर गलत क्यों हुआ? हर एक साल गलत क्यों होता है? आप जरा सोचें, एक छोटा सा कोचिंग हो, कोई बड़ा प्राइवेट कोचिंग हो, जब आपका टेस्ट लिया होगा तो उसमें गलती बहुत रेयरली निकलता है, लेकिन NTA की एक्सपर्ट टीम हर एक साल गलती करता है। अब मेरा क्वेश्चन यह है कि 200 पेमेंट लेकर आप चैलेंज क्यों करा रहे हो? और आपने कहा कि स्टूडेंट से कि आप 200 पेमेंट करो आंसर का, हमारी एक्सपर्ट टीम उसको एनालिसिस करेगी और आपका चैलेंज सही पाया गया तो फाइनल Answer key जारी करके आपको बता दिया जाएगा कि आपके चैलेंज को एक्सेप्ट किया गया है या नहीं किया गया है। अब बताओ कितना ज्यादा फायदा ये लोग उठा रहे हैं आप सभी से। एक बात और, NTA की टीम ने जब फर्स्ट टाइम Answer key अभी जारी किया, जब चैलेंज हो रहा था, इसका मतलब NTA या NTA एक्सपर्ट या प्रोफेसर्स अभी श्योर नहीं है कि वो जो जारी हुआ है वो सही हंड्रेड परसेंट है। 200 पेमेंट करके ये लोग चेक करेंगे। मेरा क्वेश्चन इन, इन लोगों से है कि 200 पेमेंट करके लाखों करोड़ों कमा रहे हो, अरबों कमा रहे हो, क्या आप एक्सपर्ट पैनल को लंदन पेरिस से बुलाकर चेक कराओगे क्या वहां पेमेंट उनको पेमेंट देकर, या इंडिया के ही प्रोफेसर्स होंगे?
आप सभी समझ रहे हो ना मेरा पॉइंट। ये लोग Answer key पे दोबारा पेमेंट क्यों ले रहे हैं, जब आप इसका मतलब NTA अभी श्योर नहीं है कि जो अभी Answer key जारी किया वो 100% सही है। 200 पेमेंट लेकर ये लोग बताएंगे फाइनल Answer key कि हाँ अब ये फाइनल रहा। कंप्लीट बेवकूफ बनाते हैं, पूरा बेवकूफ बनाते हैं, मतलब बेवकूफ समझ लिया इन लोगों ने। लोग मजबूरी का फायदा, इन लोगों को पता है कि स्टूडेंट्स तो NTA के पास ही आएंगे, नीट एग्जाम तो हर एक साल देंगे, कोई ऑप्शंस भी नहीं है। आप सभी बताओ कि मेरा पॉइंट वैलिड है या नहीं, और इसको लेकर क्या करना चाहिए। क्या सुप्रीम कोर्ट में जाना चाहिए कि ये लोग जो भी कर रहे हैं नौटंकी, ये बंद होना चाहिए। मैं मानता हूं कि एज सुन एज पॉसिबल, बहुत जल्द, बहुत जल्द ये सभी पॉइंट्स सुप्रीम कोर्ट में जाना चाहिए और जाएगा भी, जाएगा भी। आप सभी बताओ कि आपको क्या लगता है। मुझे जो बताना था आपके साथ शेयर कर दिया। चलो अभी कितना।